अगर आप अपने घर के लिए या फिर अपने ऑफिस या प्रोफेशनल यूज़ के लिए कोई drill machine लेना चाहते हैं तो आप एकदम सही वीडियो पे आए हैं। हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Product Review Hub में। और आज हम आपके लिए three best drill machine in India लेके आए हैं, जिसमें हमने कॉर्डेड और कॉर्डलेस दोनों टाइप की drill machine इंक्लूड की है। और आपको उनको लेते टाइम कोई कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हम आपको उन तीनों drill machine के बीच कंपैरिजन बताएंगे और एंडिंग में बताएंगे हमारी Recommendation. और इन सब drill machine के Buying Links भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए अब बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारी वीडियो। और हमारी लिस्ट में top three best drill machine in India है Bosch की J S P cordless impact drill, Black Decker की L D one two S P cordless drill और iBELL की R H twenty twenty three rotary hammer drill. तो सबसे पहले हम इन्हें कंपेयर करते हैं इनके टाइप के बेस पे। तो Bosch में आपको पिस्टल ग्रिप ड्रिल मिलती है, वहीं Black Decker में आपको एंगल ड्रिल मिलती है और iBELL में आपको रोटेटरी हैमर ड्रिल मिलती है। और अगर मैं बात करूं पावर सोर्स की, तो आपका Bosch और Black Decker दोनों ही बैटरी पावर्ड है, इसमें आपकी लिथियम बैटरी यूज हुई है। वहीं अगर मैं बात करूं iBELL की, तो ये कॉर्डेड इलेक्ट्रिक है। और अगर मैं बात करूं वोल्टेज की, तो आपकी Bosch की drill machine की वोल्टेज 18 वोल्ट है, वहीं Black Decker की 12 वोल्ट है। और जितनी ज़्यादा ये वोल्टेज होती है उतनी पावरफुल आपकी ड्रिल होती है। और iBELL की ड्रिल आपकी कॉर्डेड इलेक्ट्रिक है तो वो 230 वोल्टेज पे चलती है। और अगर मैं बात करूं मैक्सिमम चक साइज़ की, तो आपका Bosch का मैक्सिमम चक साइज़ है 13 एम एम, Black Decker का है 10 एम एम, वहीं iBELL के रोटेटरी हैमर drill machine का चक साइज़ है 20 एम एम। और अगर मैं बात करूं मोड की, Bosch के cordless drill machine में आपको स्क्रू ड्राइवर, ड्रिल और हैमर मोड मिलते हैं। वहीं आपको Black Decker में कुछ स्क्रू ड्राइवर और ड्रिल मोड मिलता है। और iBELL के drill machine में आपको ड्रिल मोड के साथ हैमरिंग मोड भी मिलता है। और अगर मैं बात करूं नंबर ऑफ स्पीड की, तो आपको इन सभी में वेरिएबल स्पीड का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप अपनी drill machine को जितना प्रेस करेंगे उतनी फास्ट आपकी drill machine चलेगी। पर आपको Bosch में वेरिएबल स्पीड के अलावा 2 स्पीड गियर बॉक्स भी मिलता है। और अगर मैं बात करूं रोटेशन पर मिनट की, तो आपका Bosch की drill machine का रोटेशन पर मिनट है 1700 आरपीएम, वहीं Black Decker का है 900 आरपीएम और iBELL का है 850 आरपीएम। और अगर मैं बात करूं रिवर्स रोटेशन की, तो ये फीचर आपको सिर्फ Bosch और Black Decker के drill machine में मिलता है। iBELL की रोटेटिंग हैमर ड्रिल में आपको ये फीचर नहीं मिलता। मैं बात करूं ऑटो लॉक के फीचर की, तो ये फीचर आपको इन तीनों ही drill machine में मिलता है। और अगर मैं बात करूं एलईडी लाइट के फीचर की, तो ये फीचर आपको सिर्फ Bosch और Black Decker के cordless drill machine में मिलता है। इसकी हेल्प से आप डिम लाइट में भी इस ड्रिल का यूज़ कर सकते हैं। और अगर मैं बात करूं बैटरी पावर के इंडिकेटर की, तो ये फीचर भी आपको इन तीनों ही drill machine में मिलता है। और अगर मैं बात करूं एसेसरी की, तो उसे बताने से पहले अगर आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लग रही है तो please like, share and subscribe my channel and press bell icon, क्योंकि हम ऐसे ही कंपैरिजन वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं एसेसरी की। तो आपको Bosch के cordless drill machine में एक कॉर्डलेस ड्रिल मिल रही है, साथ में आपको इसमें 2 लिथियम आयन बैटरी मिल रही है और आपको एक चार्जर मिल रहा है। और अगर मैं बात करूं Black Decker की, तो आपको इसमें 10 स्क्रू ड्राइवर मिल रहे हैं, 2 ड्रिल बिट्स मिल रही है, वन लिथियम आयन बैटरी मिल रही है और इसके साथ आपको एक ड्रिल मिल रही है। और अगर मैं बात करूं iBELL की, तो आपको इसमें की चक के साथ अडेप्टर और रेंच मिल रहा है, auxiliary handle, S D S plus drill bits और डेप्थ रॉड मिल रही है। और अगर मैं बात करूं वेट की, तो आपके Bosch के Cordless Drill Machine का वेट है three K G four hundred forty gram, Black Decker का है टू के जी और iBELL की रोटेटिंग हैमर drill machine का वेट है टू के जी सिक्सटी ग्राम। और अगर मैं बात करूं वारंटी की, तो आपको Bosch और iBELL दोनों में ही सिक्स मंथ की वारंटी मिल रही है। वहीं आपको BLACK+DECKER में वन ईयर की वारंटी मिल रही है। और अगर मैं बात करूं प्राइस की, तो मैं आपको पहले ही बता दूं इन सब के प्राइस चेंज होते रहते हैं, तो लेने से पहले एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में जाके प्राइस जरूर चेक कर लें। पर इस टाइम आपको अमेजोन पे Bosch की ये cordless drill machine ten thousand three hundred seventy five rupees में मिल जाएगी। वहीं BLACK+DECKER की ये Cordless Drill Machine आपको three thousand four hundred seventy two rupees में मिल जाएगी और iBELL की ये drill machine आपको two thousand seven hundred seventy nine rupees में मिल जाएगी। और अगर आप इन सब drill machine के अलावा कोई और होम अप्लायंसेस लेना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट टॉप होम अप्लायंसेस पे चेक कर सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए अब हम बात करते हैं हमारी Recommendation की। अगर आप अपने घर के लिए एक drill machine लेने की सोच रहे हैं तो आप ये BLACK+DECKER की Cordless Drill Machine प्रेफर कर सकते हैं, क्योंकि ये आपकी बजट फ्रेंडली भी है और आपको इसमें ट्वेल्व वोल्ट वोल्टेज के साथ वन ईयर की वारंटी भी मिल रही है और आपको इसमें स्क्रू ड्राइवर और ड्रिल मोड दोनों ही मिल रहे हैं और आपको इसमें रिवर्स रोटेशन भी मिल रही है। पर अगर आप एक प्रोफेशनल यूज़ के लिए drill machine ले रहे हैं तो आप ये Bosch की Cordless Drill Machine प्रीफर करें, क्योंकि इसमें आपको टू लिथियम आयन बैटरी के साथ एटीन वोल्ट की वोल्टेज मिल रही है, जिसकी वजह से आप इस drill machine को एटलीस्ट पाँच से छः घंटे तक बिना किसी रुकावट के चला सकते हैं। और इसमें आपको वेरिएबल स्पीड के ऑप्शन के साथ टू स्पीड गियर बॉक्स भी मिल रहा है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी ड्रिल के Buying Links आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे और आपको इनमें से कौन सी drill machine पसंद आई वो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना। और अगर आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लगी तो please like, share and subscribe my channel and press bell icon. और मैं मिलती हूँ आपको किसी नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के रिव्यू के साथ।